मैं समर्थ हूँ अपने बच्चों को पालने के लिए अपने बच्चा ना अकेले भी पाल सुथ हूँ प्रेमानंद महराज जी के आश्रम में जाकर अपना दुखरा रो रही थी इस वीडियो के सामने आने के बाद तलाक की अफवाई उठी है अब खुद सोवार 30 सितंबर को वीडियो जारी करके रितुराथी ने इस्टग्रम पर वीडियो शेयर करके कहा है कि गौरफ तनेजा क को विलन बनाना बंद कीजिए रितुराथी ने ये भी कहा है कि शादी दो लोगों के बीच होती है ऐसे में किसी को भी कुछ भी बोलने का हक नहीं होता पहले आप भी सुनिए रितुराथी ने क्या कहा बारा मय हूं बच्चा के साथ हूं खुष hou थेकर it was dearly with hidden identity with some personal questions asked was that me yes I have my face zoom in कर कर oh that's her oh that's her voice am I a ablanari no I am not reality check the maid who comes to your house वो अबना नारी है उसके घर में उस पे हजार अक्टा चार हुआ है and I really wish कि आप उसके घर पे जाओ और उसकी issues resolve करते और कहते कि we are in your army मैं समर्थ हूँ अपने बच्चों को पानने के लिए कि मैं अपने बच्चा ना अखेले भी पान सकी कितने ऐसे आदमी है बारत देश ना जो अपनी वाइफ में एक्वली के तुब होना थे कदे इसा होया है कि आप मैं अपने हिर्दय की पीड़ा या अपनी दुविदाय अप्टशन अपने बगवान के अगे रख्यों इवन आइड़ वह उनसा ऐसा रिष्टा है याद जाहे आप अपने मापाप का लगा लो भाई भेन का लगा लो दोस्त का लगा लो हस्बेन भाई इस किसी का भी जिसमें कभी आप हाथ ना होयो याँ कुछ बात इसी ना चुब की हो कि बस भगवान का गजा कर हुए ना हो इवन आइड़ आपा सब हम सब छूट बोला दे ली जे लोग कमेंट में दिखन लाग रहे हैं यह सब निंदा गरन लाग रहे जो भी है वो मेरा परसनल इशू दाया है आगर मनव उसको पब्लिकली प्लेस करना होता ठो माई डियर रित्तु जार्मी आप इंस्टाग्राम तो अनौंस हाला कि पूरे वीडियो में रितु राठी ने ये नहीं बताया कि वो गौरफ से तलाक लेंगी या नहीं फिलहाल रितु राठी के इस वीडियो के बारे में आपको क्या कहना है नीचे कॉमेंट बॉक्स में अपनी राए जरूर लिख कर बताए ऐसी ही और खबरों से हमेशा बेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तुब लाइक और शेर करना ना भूलें